सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे Electrical Tutorial चैनल में। आज हम लोगों ने यहाँ पर Single Phase Transformer से एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को लिया है और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले आप लोग लॉसेस इन transformer वाले वीडियो को Single Phase Transformer के प्लेलिस्ट से पूरा देखें, जहां पर आप लोग सीख पाएंगे या समझ पाएंगे transformer में जनरली कितने टाइप के लॉसेस होते हैं और transformer के लॉसेस कितने टाइप के होते हैं और transformer के लॉसेस में कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, जिनके लिए कौन-कौन से फार्मूले का यूज किया जाता है और इनका आपस में क्या रिलेशनशिप होता है, जिसके कारण हम लोग समझ पाएंगे कि इस दिए हुए न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को कैसे इजीली सॉल्व किया जा सकता है। और साथ ही साथ आप लोगों से एक और रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को मेरे बताने का मेथड या समझाने का तरीका अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मुझे यूट्यूब पर इस तरीके के वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिल सके। तो आइए सॉल्व करते हैं आज के इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को, जो कि इस प्रकार से है। A 230 volt 2.5 kVA single phase transformer has an iron loss of 100 watt at 40 hertz and 70 watt at 30 hertz. Find the hysteresis loss and eddy current loss at 50 hertz. अब हम लोग इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे देख पाएंगे कि हम लोगों को कोई एक 2.5 kVA का transformer दिया गया है और इस transformer में हम लोगों को दो कंडीशन के लिए transformer के iron loss का वैल्यू दिया गया है, जिसके पहले कंडीशन पर iron loss का वैल्यू 100 वाट है और इस समय पर transformer के सप्लाई फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कितना है 40 हर्ट्ज और दूसरे कंडीशन पर iron loss का वैल्यू 70 वाट है और इस समय पर transformer के सप्लाई फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कितना है 30 हर्ट्ज। तो हम लोगों को इस दिए हुए Single Phase Transformer के सभी गिवन वैल्यू का यूज करके इस दिए हुए transformer के लिए Hysteresis Loss और eddy current loss के वैल्यू को 50 हर्ट्ज पर कैलकुलेट करना होगा। अब हम लोग इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पर गिवन वैल्यू है उनको एक जगह पर लिखना होगा, जो कि इस प्रकार से है। हम लोगों को इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे पहले कंडीशन पर transformer के iron loss का वैल्यू कितना दिया गया है तो लिख पाएंगे iron loss P I is equal to hundred watt और इस समय पर हम लोगों को transformer में सप्लाई फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कितना दिया गया है तो लिख पाएंगे frequency F is equal to 40 हर्ट्ज। और हम लोगों को TRANSFORMER के दूसरे कंडीशन पर iron loss का वैल्यू कितना दिया गया है, तो लिख पाएंगे iron loss P I is equal to 70 watt. और इस समय पर हम लोगों को फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कितना दिया गया है, तो लिख पाएंगे frequency F is equal to 30 hertz. तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो TRANSFORMER का iron loss होता है वो TRANSFORMER के eddy current loss और Hysteresis Loss के सम के इक्वल होता है। तो यहाँ पर हम लोग किस प्रकार से रिलेशनशिप लिख पाएंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे a transformer iron loss P I is equal to किसके किसके सम के इक्वल होता है, TRANSFORMER के Hysteresis Loss पी एच और TRANSFORMER के eddy current loss पी ई के सम के इक्वल होता है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं जो TRANSFORMER का Hysteresis Loss होता है TRANSFORMER के सप्लाई फ्रीक्वेंसी के प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर हम लोग लिख पाएंगे TRANSFORMER का Hysteresis Loss P H is directly proportional to F. और जब हम लोग इस प्रोपोर्शनल साइन को हटाएंगे तो यहाँ पर हम लोगों को एक नया कांस्टेंट लेना पड़ेगा, तो लिख पाएंगे P H is equal to A into F. और इसी प्रकार से हम लोगों को TRANSFORMER के eddy current loss के लिए भी फ्रीक्वेंसी का रिलेशनशिप लिखना होगा। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं जो TRANSFORMER का eddy current loss होता है TRANSFORMER के सप्लाई फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पर हम लोग TRANSFORMER के eddy current loss के लिए किस प्रकार से रिलेशनशिप लिख पाएंगे, transformer eddy current loss PE proportional to frequency square. और जब हम लोग इस प्रोपोर्शनल साइन को हटाएंगे तो यहाँ पर हम लोगों को एक नया कांस्टेंट लेना होगा, तो लिख पाएंगे PE is equal to B into F square. अब हम लोग यहाँ पर आगे इस iron loss के रिलेशनशिप पर जो कि Hysteresis Loss और eddy current loss के सम के इक्वल है उस पर इस पी एच और इस पीई के वैल्यू को पुट करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग iron loss P I is equal to कितना लिख पाएंगे, A into F plus B into F square. अब हम लोग इस इक्वेशन पर TRANSFORMER के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पर दिए हुए दोनों कंडीशन का यूज करके दो इक्वेशन को लिखेंगे। तो हम लोगों को TRANSFORMER के पहले कंडीशन पर iron loss का वैल्यू 100 वाट और फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कितना दिया गया है 40 हर्ट्ज। तो इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग हम लोग लिख पाएंगे पी आई के जगह कितना लिखेंगे, 100, और ए वैसा का वैसा ही रहेगा और एफ के जगह हम लोगों को पुट करना होगा 40 प्लस बी वैसा का वैसा ही रहेगा और इस एफ के जगह भी हम लोग 40 पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 40 का स्क्वायर। अब हम लोग यहाँ पर आगे ठीक इसी प्रकार से दूसरे कंडीशन का भी यूज करके इस रिलेशनशिप के अकॉर्डिंग इक्वेशन को लिखेंगे। तो हम लोगों को दूसरे कंडीशन पर iron loss का वैल्यू कितना दिया गया है, 70, और फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कितना दिया गया है, 30 हर्ट्ज। तो ए वैसा का वैसा ही रहेगा, एफ के जगह हम लोगों को लिखना होगा 30 प्लस बी वैसा का वैसा ही रहेगा और एफ के जगह कितना पुट करेंगे, 30, तो लिख पाएंगे 30 के स्क्वायर को। अब हम लोग यहाँ पर आगे इन दोनों इक्वेशन को कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व करके कांस्टेंट ए और बी के वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे। तो अब हम लोग यहाँ पर आगे इस कैलकुलेटर के इक्वेशन बोर्ड पर जाकर कांस्टेंट ए और बी के वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिख पाएंगे, पहले पुट करेंगे फ्रीक्वेंसी 40, फिर 40 के स्क्वायर को और किसके इक्वल पर रखना होगा, iron loss 100 वाट को, और दूसरे इक्वेशन पर पुट करेंगे 30, फिर 30 के स्क्वायर को किसके इक्वल पे लेना होगा, 70। तो अब हम लोगों को कांस्टेंट ए का वैल्यू कितना मिलेगा, 1.83, और कांस्टेंट बी का वैल्यू कितना मिलेगा, 0.016। तो अब हम लोग यहाँ पर आगे कांस्टेंट ए और बी के वैल्यू को लिखेंगे जिसको हम लोगों ने कैलकुलेटर से कैलकुलेट किया है। तो हम लोगों को यहाँ पर ए का वैल्यू, कांस्टेंट ए का वैल्यू कितना मिला है, 1.83, और कांस्टेंट बी का वैल्यू हम लोगों को कितना मिला है, 0.016। तो अब हम लोग यहाँ पर आगे कांस्टेंट ए और कांस्टेंट बी के वैल्यू का यूज करके Hysteresis Loss और एडी करंट के लॉस को कैलकुलेट करेंगे, जिसके लिए हम लोगों ने रिलेशनशिप को पहले ही डेवलप्ड कर लिया है। यहाँ पर हम लोग Hysteresis Loss P H is equal to कितना लिख पाएंगे, ए इंटू एफ। अब हम लोग इस पे ए के वैल्यू और फ्रीक्वेंसी का वैल्यू 50 हर्ट्ज को पुट करके transformer के Hysteresis Loss को कैलकुलेट करेंगे। तो लिख पाएंगे ए के जगह कितना, 1.83, और फ्रीक्वेंसी एफ का वैल्यू हम लोगों को कितना पुट करना होगा, 50। और जब हम लोग कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व करेंगे तो हम लोगों को Hysteresis Loss का वैल्यू कितना मिलेगा, 91.5, और इसका यूनिट क्या होगा, वॉट। अब हम लोग यहाँ पर आगे ठीक इसी प्रकार से eddy current loss के भी वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे और eddy current loss के लिए हम लोगों ने कौन से रिलेशनशिप को डेवलप किया है, तो लिख पाएंगे P E is equal to B into F square, और बी और एफ के वैल्यू को पुट करेंगे तो बी के जगह हम लोगों को लेना होगा 0.016 और F का वैल्यू हम लोगों को लेना होगा 50, क्योंकि 50 हर्ट्ज पर हम लोगों को eddy current loss और Hysteresis Loss के वैल्यू को इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे कैलकुलेट करना है। और जब हम लोग इसको कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व करेंगे तो हम लोगों को eddy current loss का वैल्यू कितना मिलेगा, 40 वॉट. और हम लोग इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पे आयरन लॉस के भी वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। आयरन लॉस के वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को जो Hysteresis Loss और जो eddy current loss के वैल्यू को कैलकुलेट किया है उसको क्या करना होगा, सम करना होगा। तो इसी के साथ ही हम लोगों का यह न्यूमेरिकल प्रॉब्लम कंप्लीट हुआ, जिस पर हम लोगों ने सीखा कि transformer के आयरन लॉस के कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं और उनके फ्रीक्वेंसी के साथ कैसा रिलेशनशिप होता है, जिसको यूज करके हम लोग eddy current loss और Hysteresis Loss को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यह सब आपको बताने का मेथड, समझाने का मेथड अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you all the.